हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E thirteen Android mobile phone में आप जो है power on sound setting को जो है डिसेबल कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद ये सेटिंग काम कैसे करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको जो है नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है साउंड का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, साउंड पर सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड आना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको सबसे नीचे सेकंड लास्ट ये ऑप्शन मिलेगा power on sound का, ठीक है। इसके सामने एक बटन दे रखा है, इस बटन को आपको जो है सिलेक्ट करना है तो ये ब्लैक कलर में ऑफ हो जाएगा, यानी कि ये सेटिंग जो है डिसेबल हो जाती है, ठीक है। अब ये power on sound setting जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग काम कैसे करती है ये मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑफ करेंगे, यानी कि पावर ऑफ करेंगे, फिर इसके बाद स्विच ऑन करेंगे अपने फ़ोन को, यानी कि power on करेंगे, तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है एक साउंड क्रिएट करता था इससे पहले, लेकिन अब आपने जो है इस सेटिंग को डिसेबल कर दिया है, तो आपका मोबाइल फ़ोन अब जो है power on करने के बाद आपका मोबाइल फ़ोन जो है कोई भी साउंड क्रिएट नहीं करेगा, कोई भी आवाज़ नहीं आएगी, कोई भी साउंड नहीं आएगा आपके फ़ोन में से, ठीक है। जब भी आप अपने फ़ोन को power on करते हैं, यानी कि स्विच ऑन करते हैं, तो ये सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके Motorola E thirteen Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूँढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ कि कैसे आप इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में कैसे ढूंढ सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या है कि मोबाइल का सेटिंग पेज आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। सबसे ऊपर आपको इस सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है power on sound, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको पूरा पूरा यहाँ पर जो है टाइप कर देना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन शो हो जाएगा power on sound का, इसे सिलेक्ट करना है। तो इससे होता क्या है कि आपका मोबाइल फ़ोन खुद ब खुद आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में पहुंचा देगा आपको, और इस सेटिंग को जो है हाईलाइट करके भी दिखाएगा, ठीक है। तो ये आपको एक शॉर्टकट तरीका बताया इस सेटिंग को ढूँढने का।